वापस रिवर्स होते नजर आ नहीं रहा उसके लिए क्या करना होगा क्योंकि इंडिया ने मगबूजा कश्मीर पर कब्जा कर लिया है दाट इस रियालिटी वेर इस पाकिस्तान स्टैनि राइट नाम लेट्स टेक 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 वेल्कम बैक प्राइम इनिस्टर ऑफ पाकिस्तान का जो दौरा है इस वक्त और जैनरल इसेमली में जिस तरह से हम यह समझ रहे हैं कि वहाँ पर कश्मीरी डायस्पोरा से भी उनकी मुलाकात हो चुकी है यह भी हमको मालूम है कि कश्रा खुरम अग्बाल ब्रेक से पहले आपने गुफ्त को सुनी ब्रिगेडिया साब ने भी कहा कि वी हाट बिन वीक जब आप अम की बात इतने वीक तरीके से पॉस्टिट करेंगे तो दुनिया को क्या मैसेज आप देना चाह रहे हैं यह भी आपके सामने है और जो बात अफदाफ साब ने कहीं कि इनर जो पॉलिटिकल इस्टिबिलिटी है या रिफ्ट विट विए अपोजिशन अल इस हैस लेड़ तो प्रॉबली आर वीक मेसेज और आइवुट से अप्लीट नॉट इस अफेलियर अवाद की मैं उस पर करना चाहूँगा एक चीज तु तु तो तै है कि मगर्ब के नदीक देख द्यशट गर्दी सिर्फ वो द देख अटिजब गर्ली के खिर बाट कर रहे हैं जो मगर्ब और इसके एदिखादियों को कार्गेट कर रही हो। cardiovascular त्जैब ते निजशब गर्दी को निशाना बनाया क्या निरिंद्र मुदी को माली गाउं मक्ता वस्चित और ये सारी अटाक्स याद है मुदी को और ट्रंप को एक बात याद रखनी चाहिए कि पाकिस्तान जैसे मुल्क में हमने दैशत गर्दों के खिलाफ जंग लड़ी है और आज वो अपना वजूद भी बरकरार रखने के काबिल नहीं है प्रेज़ेंट ट्रंप मुदी और हिंदुस्तान वो मुल्क बन चुका है जहां पर एक दैशत गर्द अंदर से इंपलोड होगा ये हिंदुत्वा इंतहा पसंदी की जो लहर वहाँ चल चुकी है ये बहुत जल मुसल्मानों को तो ये निशाना बना रहे है सिखों को ये 1980s में बेदर्दी से कतल कर चुके है अब इनका निशाना वहाँ के हिसाई हैं वहाँ के रैशनलिस्ट हैं और हिंदुत्वा की ये लहर बहुत जल हिंदुस्तान को अंदर से ऐसे ही इंप्लोड करेगी जैसा के दैशतगर्दों में पिछले 14 साल में हमें नुक्सान कोंचाया तो ये सिर्फ इडिस जफ मैटर अफ ताइम जहां तक बात है तहरीक इंसाफ से जो हमारे दोस्ट यहां बैटे हुएं नादिर हमें एक चीज याद रखनी पड़ेगी कि हुस्टन में मौझूद चंद अफराद या हजारों अफराद की गिंती पर हम ये बिल्कुल ताइउन नहीं कर सकते हैं कि हमारी कश्मीर कॉलिसी फेल हो रही है या कामयाब हो रही है मिसाल के तोर पर मैं आपको कामयादी की कुछ इंडिकेटर्स दे रहता हूँ आज से पहले मारत हमेशा ये रागलाबदा था कि कश्मीर हमारा अटूट अंग है ये हमारा इंटर्नल मैटर है ये ही मुदी है जिसमें एक माच अब ट्रंप के सामनी इतराफ किया है कि कश्मीर हमारा इंटर्नल नहीं बलके पाकिस्तान के साथ डोंदर्फा मामला है और हम पाकिस्तान के साथ मिलकर इसे हाल करेंगे पहली कामयाबी दूसरी कामयाबी, कश्मीर, पाकिस्तान और इंटरनाशनल पॉलिसी डिस्कोर्ट से बिल्कुल खतम हो चुका था 5 अगस से पहले आज कश्मीर गूगल पे सर्च किया जाने वाला सबसे ज्यादा एक वर्ड है जिससे सबसे ज्यादा सर्च किया जा रहा है तूसरी कामयाबी, तीसरी कामयाबी ये है कि ये वही भारत है जो चांग साल पहले तर सलामती कॉंसल की मुस्तकिल रुकनियत का खाहा और खाहश बन था, इनका केस भी बहुत स्टॉंग हो चुका था, लेकिन 5 अगस के बाद ये पाकिस्तान की सिफार्ती और सियास्ती कोश् वह किसी भी तरह सलामती कॉंसल की मुस्तकिल रुकनियत का एभ नहीं हो सकता, तो अगले 10 साल तक्तु कमचका भारत जब भी कोशिच करेगा सलामती कॉंसल की मुस्तकिल रुकनियत की मुश्किल बहुत होगा, तो मेरे अख़र ये चन्द इंडिकेटर्ज हैं, जो बैस अजिए आइधर वी वर ओर अबिशिस के यु एन एच्सी आर के अंदर जैसे कह रहे थे शामेमूद कुरेशी साब के वो यह जरूर करवाएंगे लेकिन फिर हम नहीं वो रिक्वाइट सपोर्ट हासिल कर सके Do you not think that also gives a clear indication of how much or how many countries we have या कितना हम काम्याब हुए हैं? बिल्कुल इसमें कोई शेक नहीं है शामेमूद कुरेशी साब जो कह रहे थे वो बहुत ही उसमें रिजायत थी आपकिमिजम थी और पीटी आई में तो है इए बड़ी रिजायत यह तो कहते थे कि जैसे ही गहरत मन रहनुमा आये तो फिर दुनिया पूरी तबदील हो जाती है आपके आगे बिच बिच जाती है लेकिन हम देख रहे हैं कि पाकिस्तान का वेट कितना कम है और किस तरीके से हमारे रिवायती दोस्त भी जो हैं वो हमारे साथ सपोर्ट करने को तयाद नही है इस पर मैं तोड़ी सी देर में बात करता हूँ देखें तीन हमारे पास आप्शन्स हैं बड़े प्लेरे पहली बात ये है कि कश्मीर को इनसानी हकूग के मसले के तोड़ पर उठाएं इसने हमें काम्याबी मिल रही है हमारे अपने कोई कमाल के बगएर क्योंके भारत के जराएं इतने ज्यादा हैं इस सदा के हैं कि उसने इनसानी हकूग के तन्जीमों और वर्ल्ड वेडिया की तवज्यों को अपने खिलाफ पर ट्रेक्ट कर लिया है ये हमारी काम्याबी है आप कहलें किसी की वज़ा से है या नहीं है बेरे खियाल में ये मोड़ी साथ की अ हमारी रेड लाइन है ये अगर करास होई तो फिर कंफिक्ट हो सकता है ये वो चीज है जो दुनिया भर की बड़ी ताक्तों को खौफ ज़दा करती है जो उनको अलर्ट करती है उनको दर्मयान में आने पर मजबूर करती है और सिचुएशन को बाइलेटर से निकाल कर एक सिचुएशन में तद्दील करती है उसमें हमें बहुत ज़्यादा कामयाबी जी वजीर आजम साहब में कुछ इशारे जरूर दिये लेकिन कोई बड़ी कामयाबी नहीं मिली तीसरी बात ही है कि ये जो सुरते हाल हम इस वक देख रहे हैं उसकी वज़ा को दूर करने से दो अपना अपना अपनी बात मनवास सकता है तो ये मुम्किन नहीं है आपको याद हुगा इमरान खान साहब अपने जलसों में ऐयूब खान की उस दोरे की फिल्में चलाया करते थे जब उनको अमरीकी सदर ने आकर रसीब किया था और एक मिसाली इस तक्बाल हुआ था और वज़ा बड़ी वाज़ है जब ऐयूब खान ने अमरीका का दोरा किया था तो पाकिस्तान की तरक्की की शराच 6 फिसद थी और सनती तरक्की की जो शराच है वो 9 फिसद थी उस वब भारत की तरक्की की शराच 3 फिसद के करीब थी आज भारत की तरक्की की शराच 6 फिसद से उपर है और पाकिस्तान की तरकी की जो शरा है वो तेन फीसद से कम है तो बड़ी वाज़े बात है ये कैसे हुआ मैं आखिर में सिर्फी एक चीज़ आपको कूट करूंगा शेकर गुपता भारत के बहुत मश्वूर साफी है मैं फी एक देख रहा था यूट्यूब पर विडियो उन्होंने कहा कि देखें जब आपकी मश्वषद 8 पिसद की रफ़तार से ग्रोग करती है तो आप पर 7 खून माफ होते है जब आपकी मश्वषद 7 पिसद के हिसाब से ग्रोग करती है तो आप पर पांच खुन माफ होते है अगर पांच पर आप आपका पूछने वाला नहीं होगा तो पाकिस्तान इस वらい भाई फीसद के हिसाब से ग्रो गर रहा है कितने बड़ी हंटोप चला सकते हैं कितना बड़ा हंटोप